हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 10 अगस्त 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको मिलेगी टेलीग्राम पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे 44 चेस ओलंपियाड जो हुई है भारत के अंदर, और उसको लेकर एक कंक्लूजन निकला। ये एक तरीके से फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं कि कौन किंग बना, कौन क्वीन बना। और ओपन फाइनल पोजीशन के अंदर उज़्बेकिस्तान, आर्मेनिया, इंडिया ये एक तरीके से रहे हैं, और वुमेन के अंदर यूक्रेन, जॉर्जिया और इंडिया, ये तीन कंट्री आपको देखने को मिलेगी। इनके अलावा भारत की मेंस टीम में जो ब्रॉन्ज जीता है उसमें डी गुकेश की जो रेटिंग है वो सबसे बढ़िया है, और वुमेंस टीम में तानिया सचदेवा की जो रेटिंग रही है वो सबसे बढ़िया रही है। इसके अलावा बेस्ट इंडियन वुमेन परफॉर्मेंस में अगर हम बात करते हैं तो आर वैशाली, तानिया सचदेवा, दिव्या देशमुख, इन्होंने अच्छी पोजीशन इंडिकेट करी। और मेंस कैटेगरी में डी गुकेश, निहाल सरीन, अर्जुन एरिगेसी करके इन्होंने एक तरीके से पोजीशन जो है वो एक तरीके से अचीव करी है। इसके बारे में मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि इसमें रैंकिंग कैसे होती है चेस को लेकर, तो उसके बारे में पर्टिकुलर कमेंट नहीं कर पाऊँगा। जैसे कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स या ओलंपिक गेम्स जो होते हैं उसके अंदर हम लोग बता पाएंगे कि कैसे रैंकिंग होती है, मेडल्स टैली का क्या इम्पैक्ट पड़ता है। लेकिन चेस के बारे में बहुत ही कम नॉलेज है, तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा। लेकिन एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, वो क्वेश्चन ज्योग्राफिकल क्वेश्चन होगा। एक कंट्री काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, आर्मेनिया और अज़रबैजान करके। आप लोगों को इस कंट्री आर्मेनिया के बारे में ज्योग्राफिकली सर्च करना है। आर्मेनिया की कैपिटल क्या है और आर्मेनिया की जो ज्योग्राफिकल बाउंड्री है ये किन किन कंट्री से लगती है। इसके अलावा आर्मेनिया के आसपास क्या कोई इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल प्लेस भी है, जैसे कोई ओशियन हो सकता है, कोई सी हो सकती है, कोई स्टेट हो सकता है। इस तरह की चीज़ें आप ज़रूर नीचे कमेंट करिए। इसके बाद बात करेंगे कुछ पॉलिटिकल न्यूज़ की, और जनरली हम लोग पॉलिटिकल न्यूज़ डिस्कस नहीं करते, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशनल पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे। महाराष्ट्र के अंदर कैबिनेट को एक्सपेंड किया गया, कौन मिनिस्टर बना, कितने मिनिस्टर बने, दैट इज़ नॉट इम्पोर्टेंट. देखो महाराष्ट्र में या जहाँ भी कैबिनेट का एक्सपेंशन होता है या एक तरीके से कैबिनेट का विस्तार होता है, इसमें चीफ मिनिस्टर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि महाराष्ट्र के अंदर चीफ मिनिस्टर और डिप्टी चीफ मिनिस्टर दोनों हैं। पहली बात तो ये है कि जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर होता है ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है, ये ध्यान रखिए। डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाए जाते हैं पॉलिटिकल रीजन से, है ना, जब एक तरीके से पॉलिटिकल बैलेंस करना हो, कई सारे फैक्टर को इंडिकेट करते हैं, या फिर कोई अलायंस में आप जहाँ पर भी डिप्टी चीफ मिनिस्टर देखेंगे या तो वहाँ पर अलायंस में गवर्नमेंट होगी या फिर वहाँ पर कुछ पॉलिटिकल रीजन जैसे एरिया को, कास्ट को मैनेज करने के लिए कि सबको हम लोग एक तरीके से प्राथमिकता दे रहे हैं या एक तरीके से प्रायोरिटी इंडिकेट करने के लिए कर दिया जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रोविजंस होते हैं या इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव होते हैं जो आपको अंडरस्टैंड करने, कई बार इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्टली हमें ध्यान रखना है। इसके अलावा राइट हैंड साइड में यहाँ पर हम देखेंगे बिहार के अंदर पॉलिटिकल चीज़ें चेंज हुई है और बिहार के जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उन्होंने सबसे पहले रेजिग्नेशन दिया। पहले वो NDA गवर्नमेंट में थे, यानी बीजेपी और उनका एक अलायंस था, बाद में उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया और नई सरकार के लिए क्लेम किया है कि उनके पास 164 एमएलए है। जब भी ऐसे पॉलिटिकल स्विच होते हैं एक अलायंस से दूसरे अलायंस में, तो सबसे पहले रेजिग्नेशन देना पड़ेगा। रेजिग्नेशन देने के बाद क्लेम करना पड़ेगा कि हमारे पास मेजोरिटी है। तो इसमें जब तक पॉलिटिकल उनके पास मेजोरिटी होगी पाँच साल तक वो सरकार किसी भी अलायंस के साथ बना सकते हैं। इसके अलावा रेजिग्नेशन देना पड़ता है और जैसे ही रेजिग्नेशन देते सारी मिनिस्ट्री, सारी जो मिनिस्टर हैं या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वो अपने आप में कहीं ना कहीं डिजोल्व हो जाती है, नई मिनिस्टर अब बनेंगे और वो आप देखेंगे। इनके बारे में बताया गया कब कब मुख्यमंत्री बने, कब कब नहीं बनेंगे। अगर आप बिहार से हैं और बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो डेटा है ये आप देख सकते हैं, UPSC के लिए बिल्कुल रिलेवेंट नहीं है। इसके बाद बात करेंगे लास्ट न्यूज़ जो है इसके ऊपर, और ये भी ब्रीफ में हम लोग डिस्कस करेंगे क्योंकि right to privacy as a fundamental right काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। तो उसी को लेकर एक रिपोर्ट आई है, एक फीचर व्हाट्सएप लॉन्च करने वाला है और इसको न्यू प्राइवेसी फीचर के रूप में भी इंडिकेट करता है। आप सबको पता होगा राइट टू प्राइवेसी भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में सुप्रीम कोर्ट ने as a fundamental right indicate किया है आर्टिकल 21 में पुट्टुस्वामी केस के अंदर जो जजमेंट आई थी। इसके अलावा बी एन श्रीकृष्णा कमेटी हो, उन्होंने भी रिकमेंडेशन किया कि राइट टू प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट होना चाहिए। इनके अलावा रिसेंट में आप सबको पता होगा डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है वो विड्रॉ किया गया सरकार के द्वारा। तो इन तीनों का एक ग्रेट कॉम्बिनेशन है और ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन इस तरह के भी हो सकते हैं। व्हाट्सएप तीन इंपॉर्टेंट फीचर जो है वो लॉन्च करने वाला है। पहली बात तो ये है कि आप किसी भी जो व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं उसको लीव कर सकते हैं और इसकी इंफॉर्मेशन केवल एडमिन के पास जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आप किसी भी मैसेज को ब्लॉक कर सकते हैं, स्क्रीन स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते और व्यक्ति केवल एक बार मैसेज देख सकता है, ठीक है। ये प्राइवेसी को इंडिकेट करने को लेकर इन्होंने डिसीजन लिया है और ये बताया गया कि इसी मंथ ये चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं हम रोल आउट करने वाले हैं। और इनके अलावा एक डेटा इन्होंने प्रोवाइड किया है कि 72% पीपल जो वैल्यू करते हैं कि वो ऑनेस्ट बोलें और 47% जो है कंफर्टेबल है कि वो सेफ और प्राइवेट स्पेस के अंदर है। तो इसको लेकर व्हाट्सएप जो है अवेयरनेस रिलेटेड जो फीचर है या जो न्यू फीचर उसको लेकर अवेयरनेस को लेकर कैंपेन भी लॉन्च करेगी यूके और इंडिया के अंदर, ताकि लोगों को एजुकेट किया जा सके और उसके बारे में जानकारी दी जा सके। तो फर्स्ट पेज पे कुछ ब्रीफ में छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा रिलेवेंट तो नहीं है लेकिन बेसिक इन्फॉर्मेशन आप देखेंगे। इसके बाद पेज नंबर एट पर दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम लोग उसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिसेंट में इसरो का जो एस एस एल वी यानी small satellite launch vehicle news में, इसके बारे में पढ़ेंगे। और सेकंड जो है गार्जियनशिप को लेकर टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस किया है, क्योंकि इसको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले आपको यहाँ स्टोरी समझनी पड़ेगी। सात अगस्त को इसरो ने बेसिकली दो इम्पोर्टेंट सॉरी एक important S S L V D one earth observation two satellite के थ्रू जो है दो इम्पोर्टेंट जो जिसको बोलते हैं दो इम्पोर्टेंट यहाँ पर एक तरीके से प्लेस करने थे, दो इम्पोर्टेंट सैटेलाइट प्लेस करने थे। और इसमें एक सैटेलाइट था अर्थ ऑब्जर्वेशन, यानी इस फ्लाइट के थ्रू दो इम्पोर्टेंट सैटेलाइट होते। एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट था जिसका वेट 135 किलोग्राम का के आसपास था, और सेकंड था आज़ादी सेट करके जिसका वेट था 8 किलोमीटर। ये जो एस एस एल वी होता है स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसकी कैरिंग कैपेसिटी हो सकती है 500 किलोग्राम तक और साढ़े तीन सौ किलोमीटर की एक तरीके से ये हाइट होती और अबो द इक्वेटर, और 37 डिग्री का एंगल इसके अंदर होने वाला था। खैर ये बहुत TECHNICAL सी डिटेल है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक्चुअल में हुआ क्या कि मिशन फेल क्यों हो गया, क्या रीज़न रही है और मिशन फेल का क्या मतलब होता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और इसका पर्पज़ क्या था, जो S S L V D one earth observation satellite है, इस मिशन का पर्पज़ क्या था। जितने भी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट होते हैं ये बेसिकली आप देखेंगे अर्थ को ऑब्जर्व करते हैं। इसका सिंपल सा मतलब होता है कि डेटा प्रोवाइड करते हैं कि अर्थ के ऊपर, जैसे इंडिया में फॉरेस्ट को की मैपिंग करनी हो, राइट, फ्लड को एक तरीके से मैनेजमेंट करने को लेकर हो, या इसके अलावा मान लेते हैं फॉरेस्ट के अंदर आग लगी, उसको कहीं ना कहीं देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए, यानी ऊपर से आसमान से हम अर्थ को ऑब्जर्व करते हैं कि किस तरह की एक्टिविटी हो रही है। तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये सैटेलाइट होते हैं, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। इसके अलावा इसरो जो है इसने इसको डिज़ाइन किया था, डेवलप किया था और ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग ऑपरेशन के थ्रू कहीं ना कहीं इसको एडवांस ऑफर करता है इस तरह की चीज़ें। इसके अलावा 75 जो आज़ादी सेट है उसमें 75 छोटे छोटे पेलोड वेट जिसका 50 ग्राम के आसपास वेट था, तो वो स्टूडेंट्स के द्वारा इंटीग्रेट किया गया था, जो सेकंड सैटेलाइट था। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं ये फेल क्यों हो गया, एस एस एल वी जो है कंपोज किया गया था, तीन इंपॉर्टेंट स्टेज थी सॉलिड फ्यूल्स के द्वारा। जनरली आपने पी एस एल वी और जी एस एल वी के बारे में सुना होगा। पी एस एल वी में चार स्टेज होती है, solid liquid solid liquid. G S L V और हैवी होता है जिसके अंदर सॉलिड लिक्विड और थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज होती है क्रायोजेनिक स्टेज, जिसमें टेम्परेचर बहुत लो हो जाता है, राइट। इसके अंदर तीन ही स्टेज थी, तीनों सॉलिड फ्यूल्स के ऊपर बेस्ड थी और ये प्लान था कि ये सैटेलाइट जो है वो ऑर्बिट के अंदर जाएगा। हालांकि इसके अंदर सेंसर के अंदर माल फंक्शन हुआ जिसकी वजह से ये होना ये चाहिए था कि सर्कुलर एक तरीके से पाथ के अंदर सेट किया जाता है, बट ये एलिप्टिकल या फिर आप बोल सकते हैं कि जो एग की शेप होती है इस तरीके से ये कहीं ना कहीं उसके अंदर गया और जिसकी वजह से ये सक्सेसफुल नहीं हुआ या इसको फेल मिशन डिक्लेयर कर दिया गया है। सैटेलाइट क्यों लॉस्ट हुआ, क्या रीज़न रहे, तो इसमें वही TECHNICAL ग्लिच या एक तरीके से इसकी जो डिस्टेंस है या इसकी जो पाथ है उसके बारे में ही बताया गया कि ये कहीं ना कहीं इशू है। इसके अलावा सवाल ये उठता है कि हम लोग पीएसएलवी और जीएसएलवी के थ्रू क्यों लॉन्च नहीं किया, जब हम एसएसएलवी के थ्रू क्यों लॉन्च किया गया। देखो पीएसएलवी और जीएसएलवी थोड़े से पावरफुल और हैवी पेलोड्स होते हैं और जब आप उनके थ्रू लॉन्च करेंगे तो डेफिनेट सी बात है आपकी कॉस्ट भी इंक्रीज होती है। और इनके अलावा अगर आप एसएसएलवी से लॉन्च करने वाले तो ये ईजिली कैरी कर सकता है 10 किलोग्राम से 500 किलोग्राम वेट तक के मिनिमम लोड को और कम एक्सपेंसिव होता है। इसके अलावा तीनों स्टेज जो है सॉलिड फ्यूल है, तो ये एक और एडवांटेज होता है क्योंकि फ्यूल की स्टेज ही चेंज नहीं करनी पड़ती। तो इस मामले में यहाँ पर अगर आप देखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सर्कुलर और एलिप्टिकल ऑर्बिट में डिफरेंस क्या है, जब भी आप अर्थ ऑब्जर्वेशन करते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि कैमरा का फोकस बहुत अच्छा हो और इमेज क्लियर कब आएगी, अगर वो बार बार घूमता रहेगा, फिक्स डिस्टेंस नहीं होगी तो कैसे क्लियर आएगी। तो ये इसलिए होता है कि एक सर्कुलर पाथ हो ताकि इमेज के अंदर क्लैरिटी आए। और जब भी ग्राउंड के बारे में या मान लेते हैं इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्री के बारे में या ज्योग्राफिकली कोई ऑब्जर्वेशन करनी है अर्थ से, तो उस कॉन्टेक्स्ट में क्लियर इमेज जो है हमें भेजे, सैटेलाइट्स को भेजे, सैटेलाइट के द्वारा भेजे और उसके बाद जो है डिसीजन लिया जा सके। अगर बार बार वो शिफ्ट होती रहेगी, चेंज होती रहेगी तो इमेज में क्लैरिटी नहीं आएगी, इसलिए ऑर्बिट में कहीं ना कहीं सर्कुलर पाथ के अंदर इसको सेट किया जाता है या प्लेस किया जाता है। इसके बाद जो सेकंड टॉपिक है गार्जियनशिप को लेकर, अभी एक कमेटी ने, पार्लियामेंट्री कमेटी जो उन्होंने रिकमेंडेशन किया है कि गार्जियनशिप को लेकर या फिर माइनर के एडप्टेशन को लेकर, women sorry father and mother को लेकर दोनों को इक्वल राइट होना चाहिए या डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। एक पार्लियामेंट्री पैनल ने अभी रिकमेंडेशन किया है कि Hindu minority and guardianship act 1956 के अंदर एक तरीके से आ, ऐसा फील होता है कि मदर्स को हस्बैंड के सबॉर्डिनेट बना दिया गया है और इक्वल कहीं ना कहीं इंडिकेट नहीं किया जाता। इस जॉइंट कस्टडी को लेकर क्या बात उन्होंने बोली, इसके अलावा मैरिटल डिस्प्यूट को लेकर हो या एलजीबीटी कम्युनिटी के बारे में आ, कैसे अडॉप्ट कर सकते हो, उन सब चीज़ों के बारे में पार्लियामेंट्री पैनल की क्या रिकमेंडेशन है इसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, ऑब्जर्व करेंगे किस तरह की चीज़ें हैं। तो department related parliamentary standing committee ने, जो कि personal public grievance law and justice, उन्होंने टेबल करी एक रिपोर्ट 8 अगस्त 2022 को पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज के अंदर, जिसके अंदर मेंशन किया गया review of guardianship and adoption law. और इस कमेटी ने रिकमेंडेशन किया कि हमें स्ट्रांगली रिक्वायरमेंट है कि Hindu minority and guardianship act 1956 को हम लोग अमेंड करें, क्योंकि ये नेचुरल गार्जियन के रूप में राइट टू इक्वालिटी का कहीं ना कहीं वोलेशन करता है, यानी फादर और मदर के जो राइट्स है उसमें इक्वालिटी इंडिकेट नहीं करता और ऐसा लगता है कि मदर को हस्बैंड के जस्ट कहीं ना कहीं सबॉर्डिनेट बना दिया गया है और आर्टिकल 14 और 15 जो है उसका भी कहीं ना कहीं ये वॉयलेशन है। इसके अलावा मैरिटल डिस्प्यूट के अंदर हम देखते हैं जनरली बच्चे की जो कस्टडी है वो प्रेफर की जाती है एक तरीके से मदर्स को कहीं ना कहीं प्रेफर की जाती है। इनके अलावा यहाँ पर बच्चे की कस्टडी में एक जॉइंट कस्टडी की या एक तरीके से सोल कस्टडी नहीं होनी चाहिए केवल एक एक पेरेंट पर, उसमें कहीं ना कहीं दोनों पक्षों को सुना जाना चाहिए, तो इसको लेकर भी डिस्कस किया गया। कमेटी ने एक न्यू लेजिस्लेशन के बारे में बात किया गया जिसमें juvenile justice care and protection of children act 2015 के बारे में, Hindu adoption and maintenance act के बारे में बताया गया। और इसके अंदर ये भी इन्होंने रिकमेंडेशन किया है कि भाई एलजीबीटी कम्युनिटी जो है उनको भी कहीं ना कहीं कवर किया जाए, उनको भी एक तरीके से इसके बारे में राइट दिए जाए। अभी तक जनरली इस कम्युनिटी के बारे में ये कानून कहीं ना कहीं साइलेंट रहता है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा स्टेटमेंट नहीं देता कि एडप्टेशन करने का उनको राइट है कि नहीं है। इसके अलावा गार्जियनशिप लॉ भारत के अंदर क्या कहते हैं और कोर्ट्स कैसे बच्चे की कस्टडी प्रोवाइड करता है। हिंदू अगर हम देखते हैं Hindu minority and guardianship act के अंदर तो जनरली फादर को एक तरीके से राइट मिलता है गार्जियनशिप को लेकर। अगर बच्चा मान लेते हैं पाँच साल से कम है तो उसमें मदर को मिलता है। मुस्लिम पर्सनल एप्लीकेशन एक्ट 1937 के अंदर ये बताया गया कि भाई गार्जियनशिप जो है वो फादर जो है नेचुरल गार्जियन होगा, बट मदर के पास जो है वो सात साल, अगर लड़की की उम्र सात साल से कम है तो उस तक कहीं ना कहीं गार्जियनशिप रहेगा। और गर्ल्स के केस में प्योरिटी, जब तक प्यूबर्टी हासिल नहीं होती, प्यूबर्टी की स्टेज तक उनको राइट मिलता है। लेकिन जनरली यहाँ पर देखा जाता है कि मुस्लिम पर्सनल लॉज कानून के अंदर मदर को प्रेफरेंस दी जाती है एज़ कंपेयर टू फादर, और कस्टडी जो है वो कहीं ना कहीं उनके पास रहती है। सुप्रीम कोर्ट ने 1999 में एक हिस्टोरिकल जजमेंट दी थी कि हमें आ, फादर या मदर या एक तरीके से जेंडर के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए और आर्टिकल 14 का कहीं ना कहीं ये वोलेशन है। लेकिन उस टाइम भी इस जजमेंट ने बहुत ज़्यादा चीज़ें अगर हम बात करते हैं कि फादर और मदर का क्या रोल है उसके बारे में बहुत ज़्यादा क्लेरिफिकेशन नहीं दिया था। इसके बाद लॉ कमीशन की वेरियस रिपोर्ट्स हो उनमें भी मेंशन किया गया, चाहे 1989 में 133 रिपोर्ट हो, 2015 में रिपोर्ट हो, या दो हज़ार अगर आप रिसेंट में देखें 257 रिपोर्ट हो, इन्होंने रिकमेंडेशन किया था कि गार्जियनशिप को लेकर इक्वालिटी हो और इसमें वेलफेयर प्रिंसिपल को कंसिडरेशन किया जाना चाहिए। मैरिटल डिस्प्यूट में क्या होता है? मैरिटल डिस्प्यूट में जनरली जॉइंट कस्टडी इस तरह की चीज़ें अगर हम देखते हैं, अभी Haryana high court, Punjab and Haryana high court या बॉम्बे हाई कोर्ट ने अभी कुछ रूल फ्रेम किए थे जिसके अंदर जॉइंट गार्डियनशिप एक गार्जियनशिप को लेकर कहीं ना कहीं इंडिकेट इंडिकेट किया गया। इसके अलावा आ, क्या हम लोग क्वीर और ट्रांसजेंडर पीपल को जो है वो राइट देते हैं? 2017 में एडप्टेशन रेगुलेशन के अंदर जो एलजीबीटी कम्युनिटी है उनको ना तो बैन करता है ना ही कहीं ना कोई एडप्टेशन को राइट देता है। और ये बात बोलेगी कि पेरेंट जो है फिजिकली, मेंटली और इमोशनली स्टेबल होना चाहिए, फाइनेंशियल कैपेबल होना चाहिए और उनको कोई life threatening, threatening medical condition नहीं होनी चाहिए। तो ये कुछ ना कुछ इंडिकेट करता है जिसके बेसिस पर उनको कहीं ना कहीं, अ, अप्लीकेबल है या उनके ऊपर कहीं ना कहीं, अ, एक तरीके से बोल सकते हैं कि ना तो रिस्ट्रिक्शन है ना उनको फ्री हैंड दिया गया है। और अगर हम बात करते हैं हिंदू, अ, एक तरीके से एडप्टेशन को लेकर जो राइट्स है वो हिंदू, सिख, जैन और बुद्धिस्ट इन सभी कम्युनिटी पर भी इक्वली लागू होते हैं, तो इसके बारे में जानकारी दी गई है। और मेन अगर आप देखेंगे इसमें बेसिकली, अ, गार्जियनशिप को लेकर ये कहीं ना कहीं डिबेट करता है, डिस्कशन करता है। और इसमें हिंदू, अ, एक्ट को लेकर, हिंदू मैरिज एक्ट को लेकर या, अ, हिंदू जिसमें बुद्धिस्ट, जैन और सिख भी आते हैं, उसमें अगर हम बात करते हैं तो ये गार्जियनशिप को लेकर इंडिकेट करता है इस एक्ट के थ्रू। इसके बाद अगर हम बात करते हैं पेज नंबर 10 पे, पेज नंबर 10 पे अगर आप, अ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएगी, क्योंकि, अ, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव या कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री क्रिएट की गई थी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तो इसमें बताया गया कि पॉपुलेशन देश की इकोनॉमी में एक एसेट की तरह काम करती है और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया कैसे एम्पावरमेंट किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर, अ, बायर्स के लिए government e market place open किया गया है, इसके अंदर बहुत सारी कोऑपरेटिव जैसे इफ्को, क्रिबको, नेफेड, अमूल, अ, सारस्वत कोऑपरेटिव bank, इन सब के बारे में डिस्कस किया गया। कोऑपरेटिव सेक्टर को लेकर कैसे हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, कोऑपरेटिव पॉलिसीज़ कैसे क्रिएट करिए और यूनिवर्सिटी ऑफ ट्रेनिंग, अ, जो प्रपोज करी गई है और एक्सपोर्ट हाउसेज जो इसको लेकर इंडिकेट किए गए उसके बारे में जानकारी दी गई है। इसके अलावा यहाँ पर एक ठीक नीचे इसके न्यूज़ मिलेगी, इंडिया एंड बांग्लादेश के बायलैटरल रिलेशन के बारे में डिस्कस किया गया है। बांग्लादेश और इंडिया के बीच में रिवर डिस्प्यूट को लेकर जो है कोई ना कोई सॉल्यूशन हो सकता है और कुछ रिवर के बारे में जिसमें कुशियारा जो असम से बांग्लादेश में जाती है और गंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट और मेजर रिवर है, इसके बारे में डिस्कस किया गया कि आने वाले टाइम में क्योंकि बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर है वो इंडिया के अंदर आने वाली है सितंबर के अंदर और पॉसिबिलिटी है कि उससे पहले कुछ ना कुछ चीज़ें सॉर्ट आउट हो। तीस्ता को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट होती है भारत के अंदर भी और बांग्लादेश के अंदर भी, और, अ, तीस्ता वाटर एग्रीमेंट को लेकर कहीं ना कहीं भारत सरकार और वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के बीच में जो इश्यूज़ हैं टसल रहते हैं उसकी वजह से इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन पर भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो उसके बारे में भी डिस्कस किया गया है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों से है, जब हम बात कर रहे हैं बांग्लादेश के बारे में, बांग्लादेश और इंडिया के बीच में जो इम्पोर्टेंट रिवर है वो है तीस्ता वाटर एग्रीमेंट को लेकर। तो ये जो तीस्ता रिवर है ये बेसिकली किस रिवर की ट्रिब्यूटरी है ये आप नीचे कमेंट करना, और उसके ये लेफ्ट हैंड साइड से कहीं ना कहीं ट्रिब्यूटरी बनती है या फिर राइट हैंड साइड से, ये भी मेंशन करना। मतलब आपको सबसे पहले रिवर बतानी कौन सी रिवर है और उसके राइट हैंड साइड से है कि लेफ्ट हैंड साइड से है, ये भी आपको नीचे कमेंट करना है। इसके ठीक नीचे इंडिया ने गाजा वायलेंस को लेकर ये बताया कि गाजा स्ट्रिप हम अभी हमने मैप में भी देखा था कि इसराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में जो इशू है उन सब के बीच में गाजा एक छोटी सी पट्टी जिसमें बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है, और गाजा के अंदर वायलेंस का मतलब कई बार होता है क्या है, दोनों तरफ से अटैक्स होते हैं। जैसे हमास जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको इनडायरेक्टली बैक करता है ईरान, वो फायर करता है इजराइल में, इजराइल फायर करता है फिर गाजा स्ट्रिप में, क्योंकि गाजा स्ट्रिप में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पर कैजुअलिटीज़ भी आपको ज़्यादा होती हुई नज़र आएगी। इजराइल फ़िलिस्तीन को लेकर इंडिया का क्या पर्सपेक्टिव है, इंडिया क्या सोचता है उसके बारे में बताया गया। भारत ने कहा कि भाई हम जो ये वायलेंस है इसको लेकर हम चिंतित हैं। इजिप्ट गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट है जिन्होंने सबसे पहले एक तरीके से डिप्लोमेटिक रिलेशन सेटअप करे थे इसराइल के साथ, और इसराइल और फ़िलिस्तीन में जब भी कोई इशू होता है तो इजिप्ट उनको मीडिएट करता है, मध्यस्थता करता है, और उसके बारे में जानकारी दी गई है। क्योंकि इजिप्ट इससे पहले हम देखते हैं इसराइल और गल्फ़ कंट्रीज के बीच में वॉर हुए थे तो इजिप्ट का भी बहुत सारे एरिया इसराइल ने कैप्चर कर लिया था, बाद में कुछ चीज़ें सॉर्ट आउट हुई और कुछ एरिया वापस कर दिया गया। इसके अलावा भारत हमेशा इम्पोर्टेंट भी बोलता है कि टू स्टेट सॉल्यूशन होना चाहिए। ये जो क्वेश्चन है UPSC ऑलरेडी पूछ चुकी प्री में कि टू स्टेट सॉल्यूशन का क्या मतलब है, और भारत ये चाहता है कि दोनों कंट्री, चाहे फिलिस्तीन हो, sovereign independent viable state of फिलिस्तीन हो, और इसराइल भी, दोनों साथ साथ ये शांतिपूर्वक रहे और अपने अपने एरिया में कहीं ना कहीं ये फंक्शन करे, काम करे। तो इसको लेकर डिस्कशन किया गया और उसी के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई कि फ़िलिस्तीन और इसराइल को लेकर जो गाज़ा स्ट्रिप में इशू है उसको सॉर्ट आउट किया जाए और उसको लेकर जो वायलेंस हुई है उसको लेकर हमारा कंसर्न है। Page number 11 is all about political news. तो बिहार के अंदर जो पॉलिटिकल चीज़ें हुई है उसी के बारे में मेंशन किया गया है और इसको लेकर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो आ, कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि ओपिनियन है वो इसके अंदर मेंशन किए गए हैं कि क्या-क्या इसके अंदर हो सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर 12 पे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन करेगी ब्रीफ में। जैसे मंकी पॉक्स को लेकर ये बताया गया कि जो कॉम्प्लिकेशन है वो बच्चों के अंदर ज़्यादा आते हैं, इस तरह की रिपोर्ट आपको देखने को मिलेगी। हालांकि डॉक्टर ये कहते हैं कि ये बहुत जल्दबाजी होगी किसी कंक्लूजन पहुंचने में। मंकी पॉक्स एक ऐसा डिजीज़ है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा डिबेट आपको देखने को मिल सकती है और 2022 का जो मेंस होने वाला है इस तरह के डिजीज़ के बारे में भी पूछा जा सकता है। और कई बार जो एक डिबेट होता है कि ये जो टॉपिक है अगर आप देखेंगे इसको, ये हेल्थ से रिलेटेड है, मंकी पॉक्स जो है वो साइंस से रिलेटेड या हेल्थ से रिलेटेड आएगा तो जनरल स्टडी पेपर थ्री में पूछा जाना चाहिए। लेकिन मंकी पॉक्स के बारे में पेपर नंबर थ्री में इकोनॉमिक्स के सेक्शन में हो सकता है, पेपर नंबर टू के अंदर general study paper general study paper two के अंदर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के पर्सपेक्टिव से पूछा जा सकता है। तो एक ही सब्जेक्ट से लिंक करना ये सही स्ट्रेटजी नहीं है अकॉर्डिंग टू मी। मुझे लगता है कि डाइवर्स बहुत ज़्यादा है चीज़ें, तो इसलिए इंटरलिंकेज होती सारी चीज़ें, क्योंकि मंकी पॉक्स का डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है इकोनॉमीज़ पर, वो आपको समझ में आएगा आने वाले टाइम में, क्योंकि जैसे रिस्ट्रिक्शन होता है तो रिस्ट्रिक्शन के बाद काफ़ी चीज़ें जो है डिस्टर्ब होती है। इसके अलावा भारत के जो ट्राइबल मिनिस्टर है अर्जुन मुंडा, उन्होंने प्रेसिडेंट से बातचीत करी, डिस्कस की और इंडिजीनियस पीपल डे के रूप में सेलिब्रेट किया। इसके अलावा यहाँ पर जो एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है, बेसिकली ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल बनाए गए हैं, उसके बारे में उन्होंने इंटरेक्शन किया बच्चों के साथ। और पंद्रह नवंबर को जो जनजातीय गौरव दिवस है वो सेलिब्रेट किया जाता है बिरसा बिरसा मुंडा की बर्थ एनिवर्सरी पर, तो उनके बारे में भी बच्चों को अवेयर किया कि आप इसके बारे में ऐसे लिखिए, जानकारी दीजिए, अपने विचार जो है वो शेयर करिए। और इसी को लेकर ट्राइबल कम्युनिटीज़ को लेकर या ट्राइबल बच्चों को लेकर और ज़्यादा मोटिवेट करने को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इसके बाद पेज नंबर तेरह जो वर्ल्ड अफेयर है, तो इसमें दो तीन चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देखेंगे म्यांमार को लेकर यूनाइटेड नेशन ने कहा है कि भाई हमारे पास प्रूफ है कि म्यांमार के अंदर वॉर क्राइम हुए हैं। और वॉर क्राइम में क्या इंक्लूड करते हैं कि आपने ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट क्राइम किया है, फॉर एग्जांपल आपने मर्डर किए हैं, टॉर्चर कराया है, सेक्सुअल वायलेंस हुई है। इसके अलावा क्योंकि म्यांमार के अंदर फरवरी 2021 से ही जनता यानी मिलिट्री रूल्स हैं और 12 मंथ्स की रिपोर्ट ये इंडिकेट करती है जून एंड तक कि यहाँ पर आने वाले टाइम में ऐसा नहीं कि म्यांमार के अंदर ये क्राइम ख़त्म होने वाले नहीं, ये और ज़्यादा आपको इंक्रीज होते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा आ, एक अफ्रीकन कंट्री है बर्किना फासो करके, और यहाँ पर एक्सप्लोजन, यहाँ पर अटैक हुआ जिसकी वजह से पंद्रह सोल्जर जो वो मारे गए। ये जो कंट्री है बर्किना फासो, नाइजर, माली, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती है क्योंकि यहाँ पर इंसर्जेंसी जो है जिसमें अलकायदा और इस्लामिक स्टेट इनकी अर्जेंसी इंसर्जेंसी जो कहीं ना कहीं इंक्रीज़ की है। और अभी अलकायदा तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में क्योंकि अलकायदा के चीफ जो है उनकी हत्या कर दी थी अमेरिका ने। और इसके अलावा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है तो इसके बारे में ज्योग्राफिकली हमें ऑब्जर्व करना है। जैसे Benin, Tonga, sorry Togo, Ghana, Cote d'Ivoire या आइवरी कोस्ट, माली और नाइजर, इन कंट्री से कहीं ना कहीं अपनी ये बाउंड्री को शेयर करता है बुर्किना फासो। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज़ में है। अब लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, कल हमने डिस्कस किया था साहिल कंट्री, है ना, साहिल एक रीजन है और अफ्रीकन ही अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है। साहिल रीजन के अंदर कौन-कौन सी कंट्री शामिल होती है उसके बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे। आज बिजनेस सेक्शन में कुछ खास नहीं है, लेकिन हम लोग UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रीस्टार्ट करेंगे। और हमने अब तक UPSC प्रीलिम्स 2022 में 10 क्वेश्चन जो स्टार्टिंग के थे इकोनॉमिक्स के वो कवर करें। क्वेश्चन नंबर 11 को कवर करेंगे। फॉर एग्जांपल ये 11 टू 20 तक जो क्वेश्चन है वो, अ, पॉलिटी के क्वेश्चन है। यहाँ पर मेंशन किया गया कि जो एच एन सान्याल कमेटी है उसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 1971 में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट जो है पास किया गया था। ठीक है, तो मान लेते हैं हमें इसके बारे में जानकारी नहीं है कि ये सही है कि गलत है, तो इसको फिलहाल छोड़ देते हैं। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एम्पावर करता है supreme court and the high court to punish the contempt of themselves, यानी सुप्रीम कोर्ट, अ, और हाई कोर्ट को क्या भारत का कॉन्स्टिट्यूशन एक तरीके से एम्पावर करता है? बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, क्योंकि आर्टिकल 129 हो वो कहीं ना कहीं एम्पावर करता है कि अगर कोर्ट को कहीं ना कहीं कंटेम्प्ट होता है तो उसमें पनिश करने की पावर है। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसका मतलब क्या होगा कि सेकंड सही है तो फर्स्ट भी सही होगा। आपको इसके बारे में पता हो ना पता हो एच एन सान्याल कमेटी के बारे में, तो ये भी दोनों सही हो जाएंगे। जब फर्स्ट एंड सेकंड सही है तो, आ, इसके अंदर ये सी ऑप्शन और डी ऑप्शन ये एलिमिनेट हो जाएंगे। ठीक, अब हमें, आ, केवल थर्ड देखना कि थर्ड सही है कि, आ, फोर्थ सही है कि, आ, थर्ड या फोर्थ सही है या नहीं है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया डिफाइन करता है civil contempt and criminal contempt को नहीं। भारत के, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में सिविल कंटेम्प्ट और क्रिमिनल कंटेम्प्ट क्या है इसके बारे में डेफिनेशन आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये आता है फिर 1971 का, अ, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 के अंदर। इसके बाद पार्लियामेंट क्या, अ, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से रिलेटेड, अ, कानून बना सकती है? बिल्कुल सही आंसर है, यानी ये एग्जैक्टली सही होगा। पार्लियामेंट के अंदर को पावर दी गई है कि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मामले में कानून बना सकती है। और सीधी सी बात है, अगर हम पहला करेक्ट कर रहे हैं, ये जो 1971 का जो कानून पास किया गया ये भी तो पार्लियामेंट के द्वारा किया गया है, तो यहाँ पर ये, अ, इनडायरेक्टली लिंक हो गया। ये स्टेटमेंट सोल्व होने से काफ़ी चीज़ें सोल्व, अ, सॉर्ट आउट हो जाती है। सेकंड आपको पता है तो आप फर्स्ट ऑटोमेटिक हो जाएगा और फर्स्ट होगा तो फोर्थ ऑटोमेटिक हो जाएगा। इसके अंदर आंसर होगा 1 2 एंड 4, ये वाला बी ऑप्शन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 थोड़ा सा डिफ़िकल्ट स्टेज में आप इंडिकेट करिए। और दो स्टेटमेंट दी गई है कि government law officer legal firms को रिकॉग्नाइज करते हैं एडवोकेट के रूप में, कॉर्पोरेट लॉयर और पेटेंट अटॉर्नीज को एक्सक्लूड किया जाता है एडवोकेट्स के रिकग्निशन को लेकर। एडवोकेट की सिंपल सी डेफिनेशन क्या है? एडवोकेट एक लॉ ग्रेजुएट होना चाहिए प्लस बार काउंसिल के अंदर रजिस्टर होना चाहिए। तो इनमें से कोई भी जो एडवोकेट की कैटेगरी के अंदर नहीं आता, तो इसमें केवल आंसर होगा ये तो कट जाएगा, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। सेकंड है, बार काउंसिल को पावर है कि वो ले डाउन कर सकते हैं rules related to legal education और रिकग्नाइज कर सकते हैं लॉ कॉलेजेस को या उनके लॉ कॉलेजेस के रिकग्निशन को लेकर। ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि बार काउंसिल की ऑटोनॉमी को लेकर ये डिसीजन लिया गया था कि उनको रूल रिलेटेड एक तरीके से कानून बनाए, रूल्स रिलेटेड जो है वो कहीं ना कहीं पावर दी जाए या फिर लीगल एजुकेशन और लॉ कॉलेजेस के रिकग्निशन में भी उनके एक इम्पोर्टेंट रोल हो। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही होगी, ऑप्शन नंबर टू ये आ, सही है। कई बार क्या होता है स्टेटमेंट में इनकरेक्ट एक वर्ड यूज़ कर दिया जाता है, इन वर्ड्स को ज़रूर ध्यान रखिए क्योंकि ये फिर इन एरर क्रिएट करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन इंडिकेट करता है कि स्टेटमेंट दी गई तीन स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि कॉन्स्टिट्यूशन रिक्वायर, जब भी हम किसी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करते हैं या भारत के संविधान में हमें कोई बदलाव करना है तो उसको लेकर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की प्रायर रिकमेंडेशन की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ऐसा नहीं है क्योंकि हमारे प्रेसिडेंट की हमें परमिशन किन केसेस के अंदर चाहिए, अगर आप मनी बिल लेकर आते हैं तो डेफिनेटली प्रेसिडेंट की परमिशन चाहिए, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के लिए प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन की रिक्वेस्ट एक तरीके से ज़रूरत नहीं है। पहला गलत है, पहला गलत तो, तो ऑटोमेटिक कट हो जाएगा, सेकंड और थर्ड, लेकिन फिर भी सेकंड और थर्ड पढ़ लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल जो है जब प्रेजेंट किया जाता है और ये ऑब्लिगेटरी है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के सामने कि उनको साइन करें, यानी अपनी परमिशन देना कंपलसरी है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल जो है ये लोकसभा और राज्यसभा की स्पेशल मेजोरिटी से पास होना चाहिए और इसके अंदर यानी फिफ्टी परसेंट प्लस अगर आप देखें टू थर्ड जो मेजोरिटी होती है एटलीस्ट वो होनी चाहिए। इसके अलावा कोई जॉइंट सीटिंग का प्रोविज़न नहीं है, यानी ऐसा नहीं कि दोनों के बीच में लोकसभा और राज्यसभा के अंदर डेडलॉक हो गया तो उस कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं जॉइंट मीटिंग हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है कि फिफ्टी परसेंट तो मिनिमम होना चाहिए प्लस टू थर्ड जो वोटिंग और प्रेजेंट वाले वो होने चाहिए। और अगर मान लेते किसी आ, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होना किसी स्टेट गवर्नमेंट से भी कहीं ना कहीं रिलेट है तो आधे स्टेट की, यानी जो मान लेते हैं ट्वेंटी एट स्टेट है उसमें से फोर्टीन स्टेट की असेंबली के द्वारा रेजोल्यूशन पास होना चाहिए इसके फेवर में, तभी कोई ना कहीं बिल जो है वो इंडिकेट करता है। जो भी कोई भी अगर ऐसा सब्जेक्ट है जो स्टेट गवर्नमेंट पर इम्पैक्ट करता है तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।